Hello students, welcome to AffairsCloud. My name is Vikas Rana. Students, हम best of the best current affairs provide करते हैं। आप हमारी एप्लीकेशंस कैरियर क्लाउड को जाके चेक कर सकते हैं, जहां पर आप इजीली आपको वेरियस कोर्सेज देखने को मिलेंगे, क्विजेज अटेम्प्ट करने को मिलेंगी, पीडीएफ्स मिलेंगी, जो कि आपकी प्रिपरेशन में बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाली हैं। हमारा जो सेशन है, हमारा जो कोर्सेज है, ये क्यों टॉप नॉच रहते हैं? क्योंकि जो हमारी एप्लीकेशंस हैं, हम यहाँ को वेराइटी ऑफ क्वेश्चंस प्रोवाइड करते हैं, वेराइटी ऑफ नोट्स प्रोवाइड करते हैं, जहाँ पर आपको कंटेंट मिलेगा both Hindi as well as English में। आपको क्या करना है, हमारी एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है गूगल ऐप स्टोर से, जो कि आप इजीली कैरियर्स क्लाउड के नाम से सर्च करके डाउनलोड कर सकते हैं। And once you have downloaded, आपको लॉगिन करना पड़ेगा with your Gmail ID. And login करने के बाद आपको हमारी जो भी कोर्सेज हैं वो यहाँ पर आपको सारे देखने को मिलेंगे। जो भी आपको क्विज अटेम्प्ट करनी है वो देखने को मिलेगी, आपको ई बुक्स मिलेंगी, यहाँ पर पाथ मिलेंगे आपको। एंड जैसे मैंने आपको बताया, हम डेली बेसिस पे, वीकली बेसिस पे और मंथली बेसिस पे करंट अफेयर्स अपलोड करते हैं, both in Hindi as well as English language. यहां पर आप देखेंगे जो डेली बेसिस पे आपको नोट्स प्रोवाइड किए जाएंगे, फिर आप यूट्यूब पे वीडियो देख सकते हैं, उसके बाद आप आके इस एप्लीकेशन पे क्विज अटेम्प्ट कर सकते हैं डेली बेसिस पे, जो कि बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहने वाले है। सिमिलरली वीकली बेसिस पे भी आप ये करेंगे, जो करंट अफेयर्स हैं उसकी आपको पीडीएफ मिलेगी एंड आप क्विज अटेम्प्ट कर सकते हैं वीकली बेसिस पे भी, जो कि आपकी प्रिपरेशन को एक स्टेप आगे लेके जाएगा। एंड फिर ऐसे ही जो मंथली बेसिस पे आपको हंड्रेड क्वेश्चंस की इंपॉर्टेंट पीडीएफ मिलेगी, वो आप रिविजन के लिए एक बहुत अच्छा सोर्स रहेगा आप सभी स्टूडेंट्स के लिए जो गवर्नमेंट एग्जाम एस्पिरेंट्स हैं। इसी के साथ साथ आप देखेंगे हम बैंकिंग और इकोनॉमी के करंट अफेयर्स प्रोवाइड करते हैं आपको, हम state wise current affairs provide करते हैं, चाहे वो उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, त्रिपुरा, तेलंगाना, कोई भी स्टेट हो। नॉट जस्ट दिस फ्रेंड्स, इसी के साथ साथ देखेंगे हम आपको टॉपिक वाइज करंट अफेयर्स भी प्रोवाइड करते हैं और ये टॉपिक्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। टॉपिक्स देखें तो जैसे important days, national affairs, international affairs, sports, defence, science and technology, apps and web portals, name the topic और आपको उस टॉपिक के यहाँ पे करंट अफेयर्स देखने को मिलेंगे। जो भी गवर्नमेंट स्कीम्स लॉन्च की जाती हैं, जो भी एमओयू साइंस किए जाते हैं, जो भी इंडेक्सेस एंड रिपोर्ट्स आती हैं, वो सारी हमारे द्वारा कवर की जाती हैं, ताकि स्टूडेंट को one of the best experience मिल सके करंट अफेयर्स का और उनको इधर उधर ढूंढना ना पड़े कॉन्टेंट, जहां पर हम आपको सारा कॉन्टेंट एक ही जगह पे provide. Hello everyone, I hope आप सब अच्छे होंगे। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम 7 अप्रैल के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स डिस्कस करेंगे। काफ़ी हेल्पफुल सेशन रहेगा, तो एंड तक बने रहिएगा। चलिए स्टार्ट करें। सबसे पहला क्वेश्चन है, MIB ministry for information and broadcasting, इन्होंने अभी पार्टनर किया है किस कंपनी के साथ in the field of media, entertainment and public awareness. अब देखो, हम जानते हैं मीडिया एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है जब आपके कल्चर को हमें अवेयर, लोगों को जागरूक कराना हो, लोगों तक हमें अपने कल्चर को पहुंचाना हो, हमें अगर कोई बात कहनी हो तो एक मीडिया एक ऐसा जरिया है जिसकी मदद से आप एक लार्जर ऑडियंस को कैटर कर सकते हैं। तो इसी के लिए भी एक लेटर ऑफ एंगेजमेंट साइन किया गया था ministry of information and broadcasting के द्वारा, किसके साथ? अमेजॉन के साथ मिलके, ठीक है, ताकि लोगों को जागरूक किया जा सके अबाउट आवर कल्चर। यहाँ पर आप देखेंगे जो भी डॉक्यूमेंट्रीज होती हैं, जो भी आप, अ, हमारे प्रेसिडेंट या फिर प्राइम मिनिस्टर की जो भी स्पीचेस होती हैं, उनको भी ओटीटी प्लेटफॉर्म पे लाने की बात की गई। जैसे अमेजॉन प्राइम वीडियो हो गया, Alexa, Amazon music, Amazon e market place, IDBM of Amazon. यहाँ पर आपके जो भी हमारे जैसे प्रसार भारती का जो कलेक्शन होता है, जो भी हमारे नेताओं की जो स्पीच होती हैं, हमारे जो कल्चर से रिलेटेड जो भी हमारी मूवीज़ हैं या फिर जो हमारे कल्चर को प्रमोट कर रही हैं, ऐसी डॉक्यूमेंट्रीज हो या सीरीज़ हो, उनको यहाँ प्रमोट करने की बात की गई। फिर यहीं पे international film festival, award winning films हो गई, ठीक है, जिनको जैसे अभी, आ, एलिफेंट विस्परर, उस मूवी को ऑस्कर मिला था, तो ऐसी जो मूवीज़ हो गई जो कि बहुत ज़्यादा एक फेमस मूवीज़ हैं, इनको ओटीटी प्लेटफॉर्म पे लाना ताकि लोगों को एक देखने को मिल सके और कहीं ना कहीं एक अवेयरनेस क्रिएट की जा सके अबाउट द इंडियन कल्चर. तो अमेजॉन और एमआईबी ने यहाँ पे अभी टाई अप करा है, ठीक है। आप यहाँ पे देख सकते हैं under this partnership public speeches by president of India, PM of India, contestants related to the events of national importance and public interest campaigns, daily news bulletins, ये सब यहाँ पे एलेक्सा एंड अमेजॉन म्यूजिक पे प्रोवाइड किया रहेगा। Moving on, India along with which country recently signed their first defence cooperation agreement? किस कंट्री के साथ इंडिया ने अपना पहला डिफेंस कॉपरेशन अभी साइन किया, वो है रोमानिया। तो इंडिया एंड रोमानिया के बीच में इनका पहला डिफेंस कॉपरेशन यहाँ पे साइन किया गया है, ठीक है। यहाँ पर एक दूसरे की हेल्प की जाएगी ताकि मिलिट्री मेडिसिन हो गई, military history, education, training, cyber defence, इन सब चीज़ों में एक दूसरे की यहाँ पर हेल्प की जाएगी। और एक चीज़ और एक इंपॉर्टेंट चीज़ याद रखेंगे, रोमानिया क्या है, ये नेटो का मेंबर है, ठीक है। और नेटो की बात करें तो इन्होंने अभी थर्टी फर्स्ट मेंबर किन को ऑन बोर्ड कर लिया है, फिनलैंड को नया मेंबर बना लिया और वो थर्टी फर्स्ट मेंबर बना है नेटो का। पाइपलाइन में कौन है, स्वीडन अभी पाइपलाइन में है, वो थर्टी सेकेंड मेंबर होगा आपका नेटो का, राइट। तो किस कंट्री के साथ अभी पहला डिफेंस एग्रीमेंट साइन किया इंडिया ने, रोमानिया के साथ। Next, what was the rank of Indira Gandhi International Airport in the world's busiest airport 2022 की लिस्ट में? 2022 में भी एक लिस्ट रिलीज की गई, वर्ल्ड के बिजिएस्ट एयरपोर्ट की ये लिस्ट है।
एयरपोर्ट काउंसिल इंटरनेशनल के द्वारा ये लिस्ट रिलीज की गई of the top 10 busiest airport in the world. यहीं पे अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि इंडिया की क्या रैंक रहेगी इस लिस्ट में, तो वो आ जाता है इंडिया नाइन्थ पोजीशन पे। और इसमें इंडिया भी नहीं, दिल्ली का कौन सा एयरपोर्ट यहाँ पे नाइन्थ पोजीशन पे, इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट। तो दिल्ली का Indira Gandhi international airport ninth position पे आ जाता है इन द टॉप 10 एयरपोर्ट्स की लिस्ट में of the world's busiest airport. ठीक है, यहीं पे अगर हम देखें जैसे एटलांटा एयरपोर्ट ये आपका टॉप पे रहेगा, 2022 में भी टॉप पे था, 21 में भी, 19 में भी। फिर डैलस फोर्ट वर्थ ये आपका सेकंड पोजीशन पे, डेनवर थर्ड पे, शिकागो फोर्थ पे और दुबई आपका फिफ्थ पोजीशन पे। और यहीं पे दिल्ली का international airport Indira Gandhi international airport आपका नाइन्थ पोजीशन पे, पहले ये इक्कीस में 2021 में 13वीं पोजीशन पे था और 2019 में 70वीं पोजीशन पे था। ठीक, तो वर्ल्ड के नाइन्थ बिजिएस्ट एयरपोर्ट रहा हमारा दिल्ली का Indira Gandhi international airport. Next, bank credit growth increases by how much percent in the fiscal year 23। अब देखो बैंक क्रेडिट क्या होता है कि जब बैंक से कोई लोन लेगा ना तो उनका क्रेडिट ग्रोथ बढ़ जाता है। और लोन लेंगे, लोन क्यों ज़रूरत पड़ जाती है, आप देख रहे हैं कि इंडिया एक डेवलपिंग कंट्री है, राइट। और इंडिया में आप देख रहे हैं कि अभी बहुत ज़्यादा काफ़ी सारे ऐसे सेक्टर्स हैं जहाँ पे हमें डेवलपमेंट देखने को मिल रही है। जैसे फॉर एग्जांपल अगर हम अभी हाईवेज देखें तो इंडिया हाईली डिपेंडेंट है हमारे रोड सेक्टर पर, और अब जो नए एक्सप्रेसवे और हाईवेज बन रहे हैं ये कनेक्टिविटी को इम्प्रूव करेंगे। हम देख रहे हैं रियल एस्टेट सेक्टर में काफ़ी ज़्यादा ग्रोथ देखने को मिल रही है। आपने अभी न्यूज़ सुनी होगी कि बैंगलोर में जो रेंट के प्राइजेज हैं, जो रेंट किराया लेते हैं लोग, आपके घर में आप जाके किसी दूसरे घर पे रहते हैं तो जो रेंट देना पड़ता है वो ऑलमोस्ट डबल हो गए हैं काफ़ी एरियाज़ में। कमर्शियल प्रॉपर्टीज़, ऑफिस स्पेस हो गए, फिर आपके और अलग-अलग हॉस्पिटल्स या ऑफिस बिल्डिंग्स हो गई, तो इनको लोग बाय भी करते हैं तो यहाँ पे लोन लेना पड़ता है और वो लोन बैंक से लेंगे। और जो बिजनेसेस होती हैं, एमएसएमई सेक्टर्स होते हैं, यहाँ पर आप देखेंगे कि इनमें भी लोन की ज़रूरत पड़ती है। तो हम देख रहे हैं कि जो, जो क्रेडिट ग्रोथ यहाँ पे हमें देखने को मिल रहा है ना, जो ज़्यादा से ज़्यादा लोन देखने को मिल रहा है, वो इंक्रीज किया है हमारा फिस्कल ईयर 23 में बाय ऑलमोस्ट 15%, 15% ईयर ऑन ईयर से यहाँ पे इंक्रीज हमें देखने को मिला in the bank credit growth in fiscal year 23। ये तो था फिस्कल ईयर 23 का, लेकिन अगर यहीं पे मैं बात करूँ लास्ट ईयर की, तो लास्ट ईयर यहाँ पे कितना ग्रोथ देखने को मिला था फिस्कल ईयर 22 में, ऑलमोस्ट 8.9% का यहाँ पे हमें ग्रोथ देखने को मिला था। तो आप ये और ये डाटा किसके द्वारा, आरबीआई के द्वारा ये डाटा रिलीज किया गया कि हमें 15% का ग्रोथ यहाँ पे देखने को मिला इन फिस्कल ईयर 23, और ऑलमोस्ट 9.6% का यहाँ पे हमें ईयर ऑन ईयर ग्रोथ देखने को मिला फिस्कल ईयर 22 में। यहाँ पे करेक्ट कर लेंगे, नॉट 8.9, इट इज 9.
सिक्स परसेंट का ईयर ऑन ईयर ग्रोथ देखने को मिला फिस्कल ईयर 22 में। ठीक है, चलिए नेक्स्ट पे आते हैं। अकॉर्डिंग टू डब्ल्यूटीओ जो ग्लोबल ट्रेड है वो ग्रो करेगा by how much percent in 2023 despite war. अभी हम जानते हैं दो हज़ार बाईस, तेईस, बाईस में शुरू हो गई थी आपकी वॉर, वॉर चल रही है, हाई इन्फ्लेशन है डिफरेंट कंट्रीज में, हम देख रहे हैं बैंक कोलैप्स हो रहे हैं, हम देख रहे हैं कोविड नाइन्टीन की जो कहीं कहीं देशों में भी, जैसे इंडिया में कह रहे हैं कि कोविड फिर से आ गया है, कोविड की थोड़ी थोड़ी वेव, छोटी वेव, ज़्यादा बड़ी वेव नहीं, छोटी छोटी वेव्स फिर आ रही हैं। तो ये बेसिकली क्या है, इनकी वजह से हमारा जो ट्रेड है ना ये बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट होता है। और इसी की वजह से अभी एक डाटा रिलीज़ किया गया डब्ल्यूटीओ के द्वारा, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा, कि जो, और यहाँ पे एक चीज़ और लगा देंगे, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एआई। ठीक है, अभी तो डब्ल्यूटीओ के द्वारा बताया गया कि जो ग्लोबल ट्रेड है हमारा वो कितने परसेंट से ग्रो करेगा, 1.7% से ग्रो करेगा 2023 में। और यही डाटा लास्ट ईयर अक्टूबर 2022 में निकाला गया था। उस डाटा के अनुसार जो ग्रोथ परसेंट रहेगी ग्लोबल ट्रेड की वो 1% थी, उसको बढ़ा के अब कितना कर दिया गया है, 1.7% कर दिया गया है। ठीक है, और ये डाटा डब्ल्यूटीओ के द्वारा रिलीज किया गया था, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा। और ये डाटा वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा तो रिलीज किया गया था, लेकिन अगर पूछा जाए कि किस रिपोर्ट में रिलीज किया गया था, तो global trade outlook and statistics report ये रिलीज की गई थी डब्ल्यूटीओ के द्वारा, जिसमें यह बताया गया कि जो ग्लोबल ट्रेड है it will, it can grow, it may grow by 1.7% in 2023 despite war like situation and और जो इकोनॉमिक कंडीशंस हमारी चल रही हैं। ठीक, डब्ल्यूटीओ की अगर मैं बात करूँ तो डायरेक्टर जनरल कौन रहेंगे, वह है नकोजी ओकोंजो इवेला, और ये पहली women and first African women बनी to serve the director general of WTO. Geneva Switzerland में हेडक्वार्टर रहेगा डब्ल्यूटीओ का, 1995 में एस्टेब्लिश किया गया था और 164 मेंबर्स रहेंगे यहाँ पर। नेक्स्ट, नेक्स्ट बात करते हैं कॉग्निजेंट की। कॉग्निजेंट ने अभी रिसेंटली 74 मिलियन डॉलर का एक डील जीता है from UK, not 74 million dollar, it is 74 million pound sterling का एक डील लिया from UK department of environment food and rural affairs. I repeat, इसी डिपार्टमेंट को क्या बोला जाता है, डेफरा। तो अब हम कह सकते हैं कॉग्निजेंट ने 74 मिलियन पाउंड स्टर्लिंग, जिसको 92 मिलियन डॉलर भी हम बोल सकते हैं, इन्होंने एक कॉन्ट्रैक्ट लिया यूके के डेफरा के साथ, ताकि जो गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन की सप्लाई चेन है ना उसको बेटर किया जा सके। अगर आपने सेम चीज़ सुनी होगी, इसको पहले पढ़ लेते हैं कि ये कॉन्ट्रैक्ट था कॉग्निजेंट ने लिया 92 मिलियन डॉलर का लिया, डेफरा से लिया, ताकि सप्लाई चेन मेंटेन की जा सके, और ये डील 2 साल की रहेगी। इसको किससे लिंक करो, अगर आपको याद हो तो अभी अरहर, तूर दाल, तूर दाल के लिए एक कमेटी सेटअप की गई थी इंडिया में, और कमेटी क्यों सेटअप की गई थी कि जो मिडल मैन है ना, तूर दाल को वो क्या कर रहे हैं, होल्ड कर रहे हैं, स्टॉक को होल्ड कर लेते हैं, और उससे क्या होता है, जो सप्लाई है वो तो कम हो जाती है, डिमांड उतनी रहती है या डिमांड भी बढ़ जाती है। इससे क्या होगा, जो प्राइस है वो आपका बढ़ जाएगा। तो इस सप्लाई चेन को मेंटेन करने के लिए ही अभी कॉग्निजेंट ने एक 74 million, ninety two million dollar and 74 pound sterling, ये अप्रॉक्सीमेटली सेम है, इतने का एक कॉन्ट्रैक्ट लिया है डेफरा के साथ, department of environment food and rural affairs के साथ, ताकि जो गवर्नमेंट की ऑर्गेनाइजेशंस की सप्लाई चेन मॉडल है ना उसको बेटर किया जा सके, डिजिटल टेक्नोलॉजी से इनबिल्ट किया जा सके उसको, और इसके लिए 2 साल का कॉन्ट्रैक्ट इन्होंने साइन किया है। नेक्स्ट हम बात करते हैं अवार्ड्स एंड रिकग्निशन की। अभी मेरलिन क्रिकेट क्लब एमसीसी इन्होंने ऑनर किया है 11 इंडिया और 17 टोटल वर्ल्ड फाइनेस्ट क्रिकेटर्स को, जिसमें से 5 इंडियंस रहेंगे। इन 5 इंडियंस में से 3 मेल हैं और 2 फीमेल हैं। 3 मेल कौन-कौन से हो गए? महेंद्र सिंह धोनी, युवराज सिंह एंड सुरेश रैना। और 2 फीमेल कौन सी हो गई? मिथाली राज एंड झूलन गोस्वामी। इन चारों को अभी रिसेंटली एमसीसी का ऑनरी लाइफ मेंबरशिप से सम्मानित किया गया इन लंदन यूके। ठीक, काफ़ी इंपॉर्टेंट याद रखेंगे। यहीं पे एक चीज़ याद रखेंगे, अगर मैं महेंद्र सिंह धोनी की बात करता हूँ तो इनको राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड या फिर जिसको मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड की बात करें तो 2007 में इनको सम्मानित किया गया था इससे। फिर इनको पद्मा श्री से सम्मानित किया गया था 2009 में, और फिर पद्मा भूषण से इन्हें सम्मानित किया गया 2018 में, नॉट 19, 2018 में। ठीक है, और अब इन 5 इंडियन क्रिकेटर्स को 3 मेल 2 फीमेल, इनको एमसीसी जो कि है मेरलिन, अ, मेलबोर्न क्रिकेट क्लब के ऑनरी लाइफ मेंबरशिप से सम्मानित किया गया। और टोटल 17 वर्ल्ड फाइनेस्ट क्रिकेटर को किया था, इंडिया के 5 थे। Next, which state has been declared as the best performing state in north eastern region for e procurement? अब ये ई प्रोक्योरमेंट क्या हो गया, सबसे पहले तो आप यही देख लो। ई प्रोक्योरमेंट हो गया कि जैसे मान लो सरकार को कभी कोई कॉन्ट्रैक्ट देना होता है किसी चीज़ के लिए, तो पहले क्या होता था, सब कुछ आपका चलता था कि भाई जो वहाँ पे आ, कमेटी के हेड होंगे, जिनको के पास ये टाइटल होगा कि वो कॉन्ट्रैक्ट को देंगे, तो वो क्या करते थे, या तो कोई ब्राइब ले लेते, अगर करप्ट इंडिविजुअल होगा तो वो क्या होगा कि वो ब्राइब ले लेगा और किसी नोन को, अपने रिलेटिव को या किसी जानकार को या जिससे ब्राइब ली है उनको आपका कॉन्ट्रैक्ट दे दिया जाता था। लेकिन अब क्या होगा, आपका ई प्रोक्योरमेंट होगा। ई प्रोक्योरमेंट होगा कि सब कुछ आपका ऑनलाइन होगा, ऑनलाइन ही आपकी बिडिंग होगी, ऑनलाइन ही आपके एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट होंगे और उसी के बेसिस पे फिर आपको आगे ये कॉन्ट्रैक्ट्स प्रोक्योर किए जाएंगे, आपको कॉन्ट्रैक्ट्स प्रोवाइड किए जाएंगे। 25,000 से ऊपर तक का जो भी कॉन्ट्रैक्ट होगा वो ई प्रोक्योरमेंट के माध्यम से जाएगा। इससे क्या होगा, एक तो आपकी ट्रांसपेरेंसी बढ़ जाएगी, दूसरा क्या होगा, जो जेन्युइन लोग हैं, जिनको जेन्युइन जिन्होंने बिड किया है उनको प्रोजेक्ट यहाँ पे देने की बात की जाएगी, उनको मेरे को प्रोजेक्ट मिलेगा। और इससे क्या होगा कि काम अच्छा करेंगे तो फिर फ्यूचर में भी उनको प्रोजेक्ट्स आगे दिए जा सकते हैं। एंड इससे क्या होगा कि जो एक कहीं ना कहीं करप्शन होती है बीच में कि जो गवर्नमेंट ऑफिशियल्स के द्वारा कि जो ब्राइब लेके प्रोजेक्ट किसी इंडिविजुअल को या फिर किसी नोन को दे दिया जाता था, वो हट जाएगा। तो इससे ये करप्शन एलिमिनेट हो जाती है बीच से। इसीलिए अभी क्वेश्चन आया कि किस स्टेट ने डिक्लेयर किया, किस स्टेट को डिक्लेयर किया गया कि बेस्ट परफॉर्मिंग स्टेट रहेगी नॉर्थ ईस्टर्न रीजन की फॉर ई प्रोक्योरमेंट, वो रहेगी त्रिपुरा। ठीक है, कौन सी स्टेट रहेगी? त्रिपुरा वो स्टेट रहेगी। और यहीं पे बात करें तो त्रिपुरा को अभी उनका जो काम है, एक इनका एक और चीज़ याद रखेंगे, सौभाग्य योजना। इन्होंने रिसेंटली लॉन्च किया Saubhagya Yojana for the empowerment of panchayats in the last five years. ठीक, और यहीं पर बात की गई कि ई प्रोक्योरमेंट मैंडेटरी बना दिया गया उन गुड्स एंड सर्विस के लिए जिनकी कॉस्ट रहेगी मोर देन 25,000 रुपीस। छोटे बिजनेसेस हो गए, बड़े बिजनेसेस हो गए, मीडियम बिजनेसेस हो गए, ठीक है, उन सबको यहाँ पे ई प्रोक्योरमेंट के अंदर लाया गया। नेक्स्ट आप यहाँ देख सकते हैं Tripura declared as the best performing state in north eastern region in the implementation of e procurement, जो कि जॉइंटली लाया गया by ministry of finance and ministry of electronics and information and technology during a workshop 27 मार्च को ही India habitat centre new Delhi में। नेक्स्ट नेक्स्ट आ जाता है इंडिया को अभी इलेक्ट कर लिया गया है United Nation Statistical Commission and Programme Coordinating Board of UN AIDS पे। इससे पहले इंडिया यहाँ पर 2004 में मेंबर था इसका स्टैटिस्टिकल कमीशन का, और अभी वापस से इनको इंडिया को मेंबर बना दिया गया है। इंडिया ने 46 वोट्स, इंडिया को 46 वोट मिले out of 53 votes in a secret ballot. और यहीं पर India was elected as a member of United Nation Statistical Commission, जो कि वर्ल्ड की ऑर्गेनाइजेशन है हाईएस्ट स्टैटिस्टिकल बॉडी की। ठीक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट याद रखेंगे। और इनको यहाँ पे 4 साल का टर्म मिला है, 4 साल के लिए यहाँ पे अपॉइंट किए हैं। फर्स्ट जैन 2024 से इंडिया का टर्म यहाँ पर शुरू हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट है साइंस एंड टेक की बात करते हैं। चाइना का अभी खुद का एक रॉकेट इन्होंने लॉन्च किया इनटू ऑर्बिट, और वो है टियांगोंग 2 के नाम से। Chinese startup became the first in history to reach orbit for the first attempt, और वो रहेगा टियांगोंग 2।
ठीक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट याद रखेंगे। स्पेस पायनियर, जिसको हम Beijing Tianbing technology company limited के नाम से भी जानते हैं, ये एक चाइनीज एरोस्पेस कंपनी है स्पेस पायनियर, जिन्होंने रीयूजेबल ऑर्बिटल रॉकेट टेक्नोलॉजी को यूज़ करके टियांगलोंग रॉकेट को अभी रिसेंटली डेवलप किया। ये एक लिक्विड फ्यूल रॉकेट रहेगा। इसको नॉर्थ वेस्ट चाइना से लॉन्च किया गया था और इसी को हम एक और नाम से जानते हैं स्काई ड्रैगन टू। स्काई ड्रैगन टू के नाम से ही जाना जाता है टियांगलोंग टू को। ठीक है, और ये किसका रॉकेट रहेगा? ये चाइना का रॉकेट रहेगा। नेक्स्ट, नेक्स्ट बात करते हैं नासा की। नासा क्या है? स्पेस ऑर्गेनाइजेशन यूएसए की। ठीक है, इन्होंने अभी याद हो तो आपको मार्स पे इन्होंने एक एयरक्राफ्ट भेजा था पहले, ठीक है, और उससे क्या था, वो तो क्या था कि वहाँ पे रिसर्च एंड स्टडी करने के लिए उसको वहाँ पे लॉन्च किया गया था, परसीवरेंस रोवर। परसीवरेंस रोवर में ही एक कंपोनेंट था आपका एक हेलीकॉप्टर का जिसका नाम था इंजीन्यूटी। ये वो हेलीकॉप्टर है। मार्स पर आपकी ग्रेविटी कम होने की मदद से जो टेक ऑफ टाइम एनर्जी लगती है, मतलब जैसे आपको एनर्जी लगेगी अर्थ के एट, लैंड से ऊपर उठने में, वो अमाउंट ऑफ एनर्जी कम होगी मार्स के सरफेस पे। तो मार्स के सरफेस पे आप easily with little amount of thrust आप ये ड्रोन्स को यूज़ कर सकते हैं। तो एक काइंड ऑफ ये ड्रोन ही है, ठीक है, और इसको अर्थ से ऑपरेट किया जा रहा है जो आपके मार्स पर ये ड्रोन है। तो अभी इस ड्रोन के द्वारा बेसिकली इस इंजीन्यूटी के रो इस इंजीन्यूटी के द्वारा मार्स, इसको हेलीकॉप्टर ड्रोन ना कहेंगे, इसको हेलीकॉप्टर कहिए, मा इंजीन्यूटी मार्स हेलीकॉप्टर जो ये है, इसने अभी अब फोर्टी नाइन्थ फ्लाइट करी और इस फोर्टी नाइन्थ फ्लाइट के दौरान इसने दो रिकॉर्ड्स को ब्रेक किया। एक तो था हाईएस्ट ऑल्टीट्यूड अचीव करने का और हाईएस्ट स्पीड। हाईएस्ट ऑल्टीट्यूड जो इसने अचीव किया वो है सिक्सटीन मीटर का, और हाईएस्ट स्पीड की बात करें तो twenty three point four kilometre per hour की स्पीड इसने अचीव करी from this, from on Mars, ठीक है। और इसी ने यहाँ पर देखें तो टू एटी टू किलोमीटर्स यहाँ पे डिस्टेंस ट्रेवल किया ड्यूरिंग द फोर्टी नाइन्थ फ्लाइट, जो कि वन फोर्टी टू सेकेंड्स तक लास्ट करी, ठीक। और ये रिकॉर्ड इस यहाँ पे इस्टेब्लिश किया गया कि आउटसाइड द अर्थ किसी भी uh, ऑब्जेक्ट ने या फिर किसी भी प्रोपेल्ड एयरक्राफ्ट ने आउटसाइड अर्थ इतना डिस्टेंस या फिर इतनी हाइट और स्पीड अचीव की है, तो वो इंजेन्यूटी के द्वारा की है और ये मास नासा के द्वारा ही लॉन्च किया गया था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पे आते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं हिंदुस्तान एरोनॉटिक लिमिटेड का पहला LCA Tejas trainer successfully completed maiden test flight. I repeat, first series production of the light combat aircraft Tejas trainer, इनको मैन्युफैक्चर किया गया हॉल हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के द्वारा और इन्होंने अपनी मेडन फ्लाइट को कंप्लीट किया, marking the major milestone in the LCA Tejas programme. जो फर्स्ट एवर एलसीए ट्रेनर है ये बिल्ड किया गया है to series production standards, took off from the airfield and successfully completed a thirty five minute flight test before landing. और इस ट्रेनर प्लेन, प्लेन को पायलट किया गया था group captain Vinu and wing commander Awasthi ji के द्वारा।
नेक्स्ट नेक्स्ट आ जाते हैं ऑब्यूटरी पे। झारखंड के एजुकेशन मिनिस्टर जगन्नाथ महतो जी, इनका रिसेंटली निधन हो गया। आप इनको पिक्चर में देख सकते हैं। इनकी बात करें तो इनका जन्म फर्स्ट जनवरी को हुआ था, 1967 में हुआ था, बोकारो झारखंड में हुआ था और रिसेंटली इनका निधन हो गया। नेक्स्ट हम कब ऑब्जर्व करते हैं international day of sports for development and peace? तो हम 6 अप्रैल को ऑब्जर्व करते हैं international day of sports for development and peace की स्पोर्ट्स को बढ़ाएं और एक दूसरे के बीच में, जैसे हम ये गेम्स खेलते हैं, कॉमनवेल्थ गेम्स हो गया, ओलंपिक गेम्स हो गया, ये क्या होता है कि एक यूनिटी को बढ़ावा देने के लिए, एक पीस को बढ़ावा देने के लिए, क्योंकि खेल एक ऐसी चीज़ है कि अगर आप दुश्मन के साथ भी खेलोगे ना तो आपको मज़ा आएगा एंड कहीं ना कहीं आपके बीच में अनबन खत्म हो जाएगी and you will be enjoying that process. और इसी को प्रमोट करने के लिए, एक पीस को एक दूसरे के बीच में, कंट्रीज़ के बीच में पीस को बढ़ाने के लिए हम ऑब्जर्व करते हैं international day of sports for development and peace. 6 April 2023 में हमने इसका 10वां एडिशन ऑब्जर्व किया है, ठीक है। और यहीं पे जो आपको थीम याद रखनी है वो क्या रहेगी, international day of sports development for development and peace की, वो है scoring for people and the planet. I repeat, scoring for people and the planet, ये आपकी थीम रहेगी। और 10वां एडिशन था 2023 में जो हमने ऑब्जर्व किया। अगर पहला एडिशन की बात करूँ तो फर्स्ट टाइम या फिर इनॉग्रल एडिशन कब था, 2014 में ऑब्जर्व किया गया था। नेक्स्ट, तमिलनाडु के चीफ मिनिस्टर एम के स्टालिन ने अभी अनाईवुरुक्कम आईआईटी मद्रास इनिशिएटिव लॉन्च किया फॉर गवर्नमेंट स्कूल स्टूडेंट्स। यहाँ पर बेसिकली क्या है कि बच्चों को जो इलेक्ट्रॉनिक साइंस है उसके बारे में अवेयरनेस क्रिएट कराने के लिए, लोगों को कनेक्ट करने के लिए, बच्चों को 1 लाख गवर्नमेंट स्कूल स्टूडेंट्स को जो रूरल लोकेशन में कनेक्ट पढ़ रहे हैं उनको कनेक्ट करने के लिए, और आईआईटी मद्रास जैसे रेप्यूटेड इंस्टीट्यूट में वहाँ पे लोगों को एक, एक एक्सपीरियंस प्रोवाइड करने के लिए उन बच्चों को कि आपकी पढ़ाई कैसी होगी, आप आपको कैसी कैसी फील्ड आजकल क्या है, क्या क्या चीज़ें चल रही हैं, उन सब के बारे में अवेयरनेस क्रिएट कराई गई, ठीक है। ये तो हो गई अन अनाईवुरक्कम आईआईटी के अनाईवुरक्कम स्कीम, ठीक है, अनाईवुरक्कम आईआईटीएम। यहीं पर इसी के साथ साथ एम के स्टालिन जी के द्वारा एक अदर स्कीम स्किल डेवलपमेंट की लॉन्च की गई, जहाँ पे हर महीने में एक हज़ार रुपये देने की बात की गई टू द एक स्टाइपेंड के तौर पे टू स्टूडेंट्स। एंड यही इवेंट आपका लॉन्च किया गया था, इसके बारे में आईआईटीएम आईआईटी मद्रास के कैंपस में ये लॉन्च किया गया। तो दो स्कीम हो गई, एक तो हज़ार रुपये पर महीना देने की बात की गई अंडर स्किल डेवलपमेंट, और दूसरा हो गया अनाईवुरक्कम आईआईटीएम, जहाँ पे गवर्नमेंट स्कूल के 1 लाख बच्चों को इलेक्ट्रॉनिक साइंस से रिलेटेड एक एक्सपीरियंस प्रोवाइड कराने की बात की गई।
नेक्स्ट, नेक्स्ट बात करते हैं, अभी कैबिनेट ने अप्रूव किया एक ट्राइपार्टाइट एग्रीमेंट जो कि के एफ डब्ल्यू जर्मन बैंक ने साइन किया फॉर केरला जीईसी प्रोजेक्ट। ये केरला का क्या जीईसी प्रोजेक्ट है? यह है Kerala green energy corridor project. इसके लिए अभी recently Kerala state government, Kerala state electricity board and German state के ओन्ड बैंक के एफ डब्ल्यू के द्वारा ये टाई अप किया गया है। तो ट्राइपार्टाइट तीन ऑर्गेनाइजेशन हो गई, Kerala state government, Kerala state electricity board and German owned bank K F W. इन तीनों के बीच में यहाँ पे एग्रीमेंट साइन हुआ ताकि Kerala green energy corridor project को डेवलप किया जा सके। ठीक है, और इसी के लिए अभी चौदह सौ चौदह सौ सत्तावन करोड़ रुपए यहाँ पे सैंक्शन किए गए हैं केरला जीसी प्रोजेक्ट के लिए, राइट। और केरला अगर आपको याद हो तो ये वो पहली स्टेट है जो कि हंड्रेड परसेंट रिन्यूएबल एनर्जी पे शिफ्ट करने की बात कर रही है बाय ट्वेंटी फोर्टी, और ये कार्बन न्यूट्रल होने की बात कर रही है बाय ट्वेंटी फिफ्टी। नेक्स्ट, नेक्स्ट बात करते हैं इंडीग्रिड की। इंडीग्रिड ने अभी पहला best project link to solar panels in Maharashtra ये लॉन्च किया। ये बेस्ट क्या है? पहला battery energy storage system project launch किया गया है किसके द्वारा? इंडीग्रिड के द्वारा। ये पहली listed power sector infrastructure investment trust company है और इन्होंने ही पहला battery energy storage system launch किया that is coupled with solar panels at Dhule sub station Maharashtra में। तो याद रखेंगे पहला best project for the that is link to solar panels in Maharashtra ये लॉन्च किया गया किसके द्वारा? इंडीग्रिड के द्वारा इसको लॉन्च किया गया। नेक्स्ट, नेक्स्ट बात करते हैं अभी एक सोलर पावर टूरिस्ट वेसल की जिसका नाम है सूर्यांशु। ये लॉन्च की गई है कहाँ पर? केरला में। केरला के जो बैक वाटर्स है ना, वहाँ पर एक टूरिस्ट को एक एक्सपीरियंस देने के लिए और वहाँ पे लॉन्च किया गया इसको solar power tourist vessel. Solar power है तो ये बेसिकली वहाँ पे पॉल्यूशन भी क्रिएट नहीं करेगी और बैक वाटर्स में तो आप देखेंगे लोग वहाँ पे टूरिज्म के लिए जाते हैं और बहुत अच्छी अच्छी लोकेशन सीनरीज होती हैं, उसको प्रमोट करने के लिए ये लॉन्च किया गया। And it is a first of its kind tourist boat in Kerala, in Kochi backwaters Kerala. Suryanshu, Suryanshu इसका नाम रहेगा, केरला की सोलर पावर टूरिस्ट वेसल। ठीक है, द वेसल इसकी कॉस्ट रहेगी almost four crore rupees and was constructed in yard in Sri Lanka. ठीक है, तो दोस्तों ये थे हमारे आज के करंट अफेयर्स। अब आ जाते हैं क्विक रिवीजन पे। एमआईबी ने पार्टनर किया अमेजॉन इंडिया के साथ in the field of media entertainment and public awareness. India और रोमानिया ने साइन किया उनका पहला defence cooperation agreement. Then top ten busiest airport की लिस्ट में दिल्ली का Indira Gandhi international airport ninth position पे आता है। आरबीआई ने डाटा निकाला बैंक क्रेडिट ग्रोथ का और यहाँ पे बताया गया कि पंद्रह परसेंट से इंक्रीज देखने को मिला in the fiscal year twenty Three. Global trade outlook की एंड स्टेटिस्टिक्स की बात करें, ये डब्ल्यूटीओ के द्वारा रिलीज़ किया गया और बताया कि 2023 में हम 1.7 परसेंट से ग्लोबल ट्रेड ग्रो करेगा। कॉग्निजेंट ने 74 मिलियन डॉलर की डील साइन की विद यूके 74 पाउंड स्टर्लिंग की डील साइन की यूके के department of environment forest environment food and rural affairs के द्वारा, ताकि सप्लाई चेन मेंटेन की जा सके। एमसीसी ने पाँच इंडियन क्रिकेटर्स को ऑनर किया with honorary life membership. Tripura को डिक्लेयर किया गया as the best state best performing state in north eastern region for e procurement. India को इलेक्ट किया गया as to the United Nation Statistical Commission and Programme Coordinating Board of UNAIDS. China space pioneer launched liquid fuel rocket Tianlong two. NASA का इंजीनिटी मार्स हेलीकॉप्टर इन्होंने रिकॉर्ड ब्रेक किया, वंस अगेन दो रिकॉर्ड्स ब्रेक किए गए हाइट और स्पीड के। हिंदुस्तान एरोनॉटिक लिमिटेड का पहला LCA Tejas trainer successfully completed the maiden test flight. Jharkhand के एजुकेशन मिनिस्टर जगन्नाथ महतो इनका निधन हो गया। International day of sports for development and peace 6 April को ऑब्जर्व किया जाता है। तमिलनाडु के चीफ मिनिस्टर एम के स्टालिन ने लॉन्च किया Anaivarukkam IITM initiative for government school students. Cabinet ने अप्रूव किया tripartite agreement with KfW Grameen Bank for Kerala green economic corridor project. IndiGrid ने लॉन्च किया पहला best project link to solar panels in Maharashtra. KSINC ने लॉन्च किया एक सोलर पावर टूरिस्ट वेसल जिसका नाम है सूर्यांशु, ठीक है, केरला के द्वारा लॉन्च किया गया है। तो दोस्तों ये तो हो गए हमारे आज के इंपॉर्टेंट current affairs. अब आ जाते हैं रिवीजन पार्ट पर। जैसे नेशनल मैरीटाइम डे कब ऑब्जर्व करते हैं? पाँच अप्रैल को। स्काईरूट एरोस्पेस के द्वारा अभी धवन टू, ये एक fully three D printed cryogenic rocket engine है, इसको टेस्ट किया गया for Vikram second. Mukesh Ambani India के रिचेस्ट पर्सन है, एशिया के रिचेस्ट पर्सन है। गौतम अडानी अब कहाँ पे आ गए हैं? ट्वेंटी फोर्थ पोजीशन पे आ गए हैं। अगर बात करूँ मुकेश अंबानी, ये नाइन्थ पोजीशन पे आ जाते हैं वर्ल्ड में, और वर्ल्ड के रिचेस्ट कौन है? Bernard Arnault. Next, government of India ने अभी रिसेंटली टोटल 465 प्रोडक्ट्स को जीआई टैग दिया जा चुका है। अभी जो रिसेंट वाला है वो है मिर्चा राइस, ये बिहार का रहेगा। एंड यहीं पर अगर मैं बात करूँ कंगड़ा टी की, कंगड़ा टी हिमाचल प्रदेश की रहेगी। इनको भी यूरोपियन जीआई टैग मिला अभी, European GI tag. Next NBCC, NBCC है नेशनल बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन कॉरपोरेशन, और इन्होंने अभी एक एमओयू साइन किया ताकि एक लाख हाउसिंग यूनिट्स को जाम्बिया में कंस्ट्रक्ट किया जा सके। और एनबीसीसी वो एनबीसीसी वही ऑर्गेनाइजेशन है जिसके द्वारा, जिसको सुप्रीम कोर्ट ने अभी गाइडलाइंस दी थी कि ये अमरपाली के जो प्रोजेक्ट्स हैं ग्रेटर नोएडा में जो हॉल्टेड प्रोजेक्ट्स हैं उनको कंप्लीट करें।
नेक्स्ट, प्रणव हरिदसन, ये नए मैनेजिंग डायरेक्टर एंड सीईओ बने हैं एक्सिस सिक्योरिटीज के, और ये किनको रिप्लेस करेंगे? बी गोप कुमार को ये रिप्लेस करेंगे। फिर आ जाते हैं किरण नादर, आप इनको पिक्चर में देख सकते हैं, इनको भी फ्रांस के हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड से सम्मानित किया गया है। काफ़ी इंपॉर्टेंट, लीजन ऑफ ऑनर से इनको सम्मानित किया गया। तो दोस्तों ये हो गए हमारे रिवीजन के भी करंट अफेयर्स। अब आ जाते हैं आपके होमवर्क पर। पहला, महिला निधि, ये फर्स्ट वीमेन कोऑपरेटिव है, कोऑपरेटिव फंड है जो कि लॉन्च किया गया किसके द्वारा? Which country recently voted to ban rental e scooters? Third, किस स्टेट ने रिपेल किया लोकतंत्र प्रहरी सम्मान एक्ट को? तो ये तीन आपके होमवर्क क्वेश्चंस रहेंगे। आई होप आपको वीडियो पसंद आई, सेशन पसंद आ रहे हैं, वीडियो पसंद आ रही है तो कमेंट करके ज़रूर बताना और लाइक करके ज़रूर बताना कि आपको कैसा सेशन लग रहा है, क्योंकि काफ़ी कुछ सीखने को अगर आपको इस वीडियो से मिल रहा है, नई नई चीज़ें आपको समझ में आ रही हैं, नई चीज़ पढ़ने को मिल रही हैं, तो ये सेशन ज़रूर से लाइक करना और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताना कि आपको कैसा लगा। इससे मुझे मोटिवेशन मिलेगी ताकि मैं आपके लिए डेली बेसिस पे और बेटर कंटेंट प्रोवाइड कर सकूँ। So that's all for the day friends, thank you and have a nice day.
Friends ये हमारी वीडियो थी, आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। इसी के साथ साथ फ्रेंड्स आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, आप टेलीग्राम चैनल पे जाके हमें फॉलो कर सकते हैं। एंड इसी के साथ साथ अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आ रही है या तो पेमेंट में या हमारे कोर्सेज के साथ, तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं at the number seven six double seven triple three eight six two, या फिर आप हमारी मेल आईडी पे हमें मेल कर सकते हैं एंड I will make sure कि आपकी जो प्रॉब्लम है उसको जल्दी से जल्दी सॉल्व किया जाए। इसी के साथ साथ आप हमारे इंस्टाग्राम हैंडल affairscloud underscore official को फॉलो कर सकते हैं। कोड और याद रखना वो है विकास टेन। अगर आपको 10% का एक्स्ट्रा डिस्काउंट चाहिए तो आप विकास 10 का कोड यूज कर सकते हैं, आपको क्रैक 10 के अलावा 10% का डिस्काउंट यहाँ पे मिलेगा। और इसी के साथ साथ अगर आपको कोई भी इश्यू आ रहा है हमारी एप्लीकेशन से रिलेटेड, वेबसाइट से रिलेटेड, या आपका कोर्स परचेज नहीं हो रहा, या आपका कोर्स परचेज हो गया, पैसे कट गए हैं, या कोई भी इशू आ रहा है, तो आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं at the number nine six double seven double three three eight six two, या फिर आप मेल कर सकते हैं support at the rate of affairscloud dot com पे। एंड I make sure हमारा रिप्रेजेंटेटिव आपको जल्दी से जल्दी आपको रीच करेगा एंड आपकी प्रॉब्लम को सॉल्व करेगा। That's all for the day friends. I hope you enjoyed the session and you can follow us on the YouTube channel as well as apart from YouTube channel you can go and follow us at AffairsCloud Telegram channel. And if you have any queries related to the content or the of courses offered to you or the payment which you did on the application, you can contact us on the number provided, that is seven six double seven triple three eight six two. Apart from this friends, you can follow us on the Facebook as well as on Instagram handle, that is affairscloud underscore official.
In the end friends, if you use a code that is VIKAS10, you will be getting an additional extra 10% discount by using this code VIKAS10. Also, if you have any problem regarding the course purchase, any problem regarding to our application, you can contact us on the mobile number that is 9677333862. And if you want to mail us, you can also mail us on support@affairscloud.com, and I assure you that our representative from us will be contacting you soon and resolving your issue.